नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Prabhat Ke Yantra यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, जो किसान भाई हमारे पास बार बार कमेंट कर रहे थे कि हमें सात दाते का जो तोता plough होता है वो plough के बारे में जानकारी दें और उसकी कीमत भी बताएं। तो दोस्तों, मैं आपको आज सात दाते का जो तोता होता है वो तोते की जानकारी दूंगा दोस्तों, और ये कितने एचपी पे चल जाएगा और इसकी क्या कीमत है वो पूरी संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से दूंगा। तो दोस्तों, सबसे पहले तो मैं बता दूं कि इसकी जो लंबाई है वो सात फीट लंबाई है, और दोस्तों इसकी जो चौड़ाई की बात की जाए तो ये तीन बक्से में इसकी तीस इंची चौड़ाई है। दूसरी बात ये है दोस्तों कि ये है तोता plough. ये कड़क ज़मीन जो हार्ड हार्ड ज़मीन होती है उनके लिए बहुत अच्छा काम करता है, उस मिट्टी को बहुत मतलब फोला और हल्का मुलायम बना देता है। दूसरी बात ये है दोस्तों कि ये जो आप देख रहे हैं इसमें सात टाइन्सें लगी हुई हैं। इसके अंदर पीछे की तरफ चार टाइन्स लगी है, आगे की तरफ इसमें इसमें तीन टाइन्स लगी हुई हैं। दूसरी बात यह है कि ये डबल बेंड टाइन्स में है। सबसे मेन बात ये होती है इसकी कि ये डबल बेंड टाइन्स में है। एक मॉडल और आता है दोस्तों इसका जो राउंड टाइन्स में आता है, वो हमने डाला है, आप देख सकते हैं उस वीडियो को। मैं आपको पीछे से दिखा दूँ कि ये जो डबल बेंड टाइन्स किस तरीके की होती है। तो आप देख सकते हैं कि ये जो आप देख रहे हैं ये डबल बेंड जो होता है इसका, ये डबल बेंड टाइन्स होती हैं तोता plough की। और दूसरी बात यह है दोस्तों, इस डबल बेंड टाइन से आपको एक फ़ायदा है कि ये ये ट्रैक्टर इससे लोड लेता नहीं है, क्योंकि ये प्रॉपर तरीके से जब चलता है तो ये इसकी आप देखेंगे गहराई भी अच्छी लेगा, ये यहाँ तक पूरा आपका फ्रेम ही फ्रेम इसका दिखेगा और ये गहराई भी अच्छी लेगा, मिट्टी को एकदम फोली और हल्की बना देता है। दूसरी बात, इसमें एडजस्टेबल सब्बल लगा हुआ है, आप सब्बल जैसे भी आगे घिस जाता है तो आप इसको इस बोल्ट को खोल के आप इसको आगे बढ़ा सकते हैं। और दूसरी बात ये है दोस्तों इसकी कि आप इसको टू इन वन काम कर सकते हैं कि ये दोनों बोल्टों को खोलकर आप इसको cultivator भी बना सकते हैं। सबसे मेन बात ये होती है कि ये टू इन वन का काम करेगा, क्योंकि तोता प्लस cultivator भी आपका इसमें चल जाएगा। आपको डबल खर्चे में cultivator और तोता अलग से लेने की ज़रूरत नहीं है। इसी के अंदर आपका cultivator भी चल जाएगा और इसी के अंदर आपका तोता plough भी चल जाएगा। ये है सात टाइम्स का दोस्तों। दूसरी बात ये है कि ये जो पचपन एच पी से ऊपर के ट्रैक्टर होंगे तो ये सात टाइम्स का है, इस वजह से इस वजह का बेड भी ज़्यादा है। दूसरी बात यह है कि ये तीन सपोर्ट में बना हुआ है, इसका बेड अच्छा हैवी है। दूसरी बात ये, और दूसरी ये भी है कि दोस्तों कि इसके अंदर हैवी होने के कारण ये पचपन एच पी से ऊपर के ही ट्रैक्टर से इसको खींच पाएगा। दूसरी बात, और इसका ये नक्के आप देखेंगे, नक्के भी काफ़ी हैवी और अच्छे हैं। और इसका एम एम में आप पाठा देखेंगे चूल्हा पट्टी का, तो काफ़ी अच्छा हैवी मटेरियल का हम इसके अंदर पाठा लगाते हैं। नक्के काफ़ी हैवी क्वालिटी के लगाते हैं। इसके अंदर जो चौड़ाई है इसकी, जो अभी आप देख रहे हैं ये सात फीट की है और इसमें सात इसके अंदर टाइल्स लगी हुई है, वो भी डबल बेंड टाइल्स। दूसरी बात करें इसकी कीमत की दोस्तों, तो इस कीमत की मैं बताता हूँ आपको दोस्तों। इसकी कीमत इसकी दो हज़ार तेईस मार्च में इसकी कीमत आएगी, क्योंकि दोस्तों ये साठ टाइम्स का है और साठ टाइम्स में जो तोता plough की कीमत आती है वो पचास हज़ार पाँच सौ रुपये इसकी कीमत है। और दोस्तों अधिक जानकारी के लिए जो डिस्प्ले पर अभी नंबर चल रहा है, इस नंबर के ऊपर आप हमें कॉल करके बाकायदा इसकी और जानकारी ले सकते हैं, इसके बारे में पूछ सकते हैं। और आपको वीडियो अच्छी लगी या इसी तरीके के कृषि यंत्रों के हम जो नए नए इम्प्लीमेंट्स आते हैं, नए मॉडल्स आते हैं, उनकी हम वीडियो बनाते हैं, उनकी हम जानकारी आपको सुधारने से लेकर हर तरीके की हम जानकारी आपको डालते हैं, अवेलेबल करवाते हैं। दोस्तों वो वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।